आज की इस यात्रा में हम लोग आगे बढ़ें तो भगवान श्री कृष्ण ने हमें जो संदेश दिया है वो बड़ा महत्वपूर्ण है। इस रूप में महत्वपूर्ण है कि हम अपने भीतर उस परम शक्ति को प्राप्त कर सकें जिसके लिए हमें जीवन दिया गया है। और इस यात्रा में हमें यह ध्यान रखना है कि हमें धर्म से जुड़ना है। धर्म जो है वो नियम है इस संसार के, जिनके कारण इस सृष्टि में सर्वत्र व्यवस्था और योजनाएं चलती हैं भगवान की। उन्हें मानने वाला व्यक्ति ही आस्तिक कहलाता, धार्मिक कहलाता। परमात्मा के ही उन दिव्य गुणों से युक्त होकर मनुष्य मनुष्य के साथ, प्राणी मात्र के साथ जब सद्भाव का व्यवहार करता है, अपने जैसा सबको मानकर सबके प्रति उसी तरह से व्यवहार करने लगता है, तब माना जाता है कि व्यक्ति सच में वो धार्मिक है। धर्म वाला व्यक्ति दूसरे धर्म वाले से या दूसरे मजहब वाले से, मत वाले से, पंथ वाले से, संप्रदाय वाले से कोई वर्ग भेद नहीं रखता। उसके अंदर एक ही बात होती है कि सभी तो मेरे अपने हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि एक तरफा शांति की बात चलती रहे, एक तरफा झुकने की बात चलती रहे, एक तरफा मानने की बात चलती रहे। संसार का नियम बड़ा विचित्र है। यहाँ जब हम किसी को प्रणाम करते हैं तो वो भी उतना ही प्रणाम करता है झुक करके, या फिर प्रणाम करते हैं तो वो गदगद होकर के हमें आशीष देता है, हमारे लिए हमारी मंगल कामना करता है, हमारे शुभ की प्रार्थना करता है, हमारे शुभ के लिए हमें आशीष देता है। लेकिन जब कोई झुके और दूसरा झुकाने पर लगा रहे, एक एडजस्ट करता रहे और दूसरा एडजस्ट कराता रहे और खुद एडजस्ट ना करे, एक माने और दूसरा मनवाता रहे लेकिन खुद ना माने, बस वहां गड़बड़ है। इसलिए धर्म मानता भी है, मनवाता भी है, सुधरता भी है, सुधारता भी है, समझता भी है, समझाता भी है, एडजस्ट करता भी है, एडजस्ट कराता भी है।
ये बात ध्यान रखना, खुद की दुष्टता को भी दूर करना है, लेकिन दूसरे दुष्टता को भी हटाया जाना चाहिए। नहीं तो इस दुनिया में शांति की प्रार्थना कितने भी आप करते रहिए, आपको शांति प्राप्त होगी नहीं, क्योंकि अशांत करने वाला वातावरण आपके चारों तरफ है। वो आपका ध्यान, आपका bhajan, आपका मंदिर में घंटी बजाना, वो सब सब रुक जाएगा। इसलिए धर्म में ये बात ध्यान रखने की है, परित्राणाय साधु नाम, सज्जनों की रक्षा होनी चाहिए। लेकिन वहीं पर फिर ये भी बात आ जाती है, वे लोग जो अधर्म करने वाले हैं, जो दुष्टता का बर्ताव करते हैं, तो उनका भी तो कुछ न कुछ व्यवस्था होनी चाहिए। ये बात ध्यान रखना कि आप अपने घर परिवार में शांति का वातावरण स्वयं बनाएं, घर को भी जोड़ें, घर को भी मिला करके चलें। लेकिन महात्मा बुद्ध ने अपने अंतिम क्षणों में अपने शिष्यों को जब उपदेश दिया, तो उस उपदेश में उन समस्त साधुओं को, भिक्षुओं को उन्होंने ये कहा, एक जगह तीन दिन से ज़्यादा मत रहना। बड़े सारे संदेश दिए, उनमें एक संदेश बड़ा कठोर संदेश था, तुम्हारे संगठन को, संघ को कोई तोड़ना चाहे और इस पवित्र कार्य में विघ्न डाल के इसे नष्ट करना चाहे, मैंने तुम्हें बर्दाश्त करने के लिए हर पल कहा है, लेकिन उसे बर्दाश्त मत करना। देश टूटता हो, धर्म टूटता हो, मानवता टूटती हो, घर टूटता हो, वहाँ हम बैठ कर के पाठ करते रहें तो फिर ये धर्म नहीं है। फिर वहाँ धर्म ये होगा कि आपके घर में अगर कोई भी विजातीय तत्व या कुत्ता बिल्ली घुसे तो क्या करोगे? तब आपको रोकना होगा। इसलिए कहीं बाड़ लगाने की जरूरत है। यत भद्रम तन्न आसुव, जो भद्र हैं वो हमारे अंदर आए, लेकिन उससे पहले ये ध्यान रखना, दुरितानि परासुव, बुराई और दुरित पीड़ा देने वाली चीजें बाहर भी जानी चाहिए। मन के अंदर आप बुराई को, नकारात्मकता को हटाएं और शुभ को आमंत्रण दें।
आपके कान सुने खुले रहते हैं, भगवान ने कानों को बनाया ही ऐसा है कि इसमें कोई गेट बंद करने की व्यवस्था रखी ही नहीं है। इन कानों में तो कोई भी कुछ भी डाल जाएगा, शोर आता ही रहेगा, अच्छाई का बुराई का सब कुछ। लेकिन ये बात ध्यान रखना, अंदर है एक दरवाजा जो बंद होता है, वो बुद्धि का है कि शब्द तो कोई भी आए हैं, ध्यान किस पर दोगे? जिस पर ध्यान दोगे वो रिकॉर्ड हो जाएगा, जिस पर ध्यान नहीं दोगे वो रिकॉर्ड नहीं होगा। जो चीज आप जिस पर मन टिका लिया, दुनिया में तो शोर की चीजें सुनाई दे रही हैं, लेकिन अगर आपने उस पर ध्यान टिकाए रखा, कौतूहल जाग गया कि ये है क्या, तो वो आपके अंदर रिकॉर्ड हो जाएगा। और फिर बुद्धि से वो भी एक चीज़ रखी है कि पेंसिल में जैसे रबड़ भी लगी होती है, इरेजर भी लगा होता है कि अगर आपने लिखा है तो मिटा भी सकते हैं, तो आपके पास अंदर एक रबड़ भी है, एक डिलीट का बटन भी है कि गलत चीज़ है तो ये हमारे लिए नहीं है, बेकार की चीज़ है, उठाओ फेंको। चार बार उसके बारे में वो भाव ले आइए कि इस तरह की चीज़ें हमारे उत्थान के लिए नहीं है, हमारे जीवन के कल्याण के लिए नहीं है, ये हमें नहीं चाहिए। एकदम उस समय आप अपने अंदर के उस भाव को लेकर आए जिसे कहते हैं अवहेलना करना, उपेक्षा करना। उधर ध्यान नहीं, ध्यान फिर उससे विपरीत पर जाए, जहां आपने जाना उस पर ध्यान। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि कृष्ण आपको धर्म की तरफ ले जाने के लिए, कृष्ण आपको आपके जीवन धर्म को समझाने के लिए संदेश देते हैं, लेकिन उसमें भी ये बात ध्यान रखने की है कि बार-बार वो यह समझाते हैं, अपने मन को स्थिर करना सीखिए, अपने भीतर की शक्ति को जागृत करना सीखिए, अपने भीतर की शांति को स्थापित करना सीखिए। और इसके लिए क्या करना है तो वो भी एक संदेश देते हैं। लेकिन उससे पहले एक बात जरूर जान लीजिए कि आपके भीतर अनेक शक्तियां हैं। उन शक्तियों को जानना और उनको जागृत करना। आपके शरीर में जो आपकी रीढ़ है, जो स्पाइनल कॉर्ड है, 33 अस्थिखंड इसमें है और अंदर की तरफ जो ये नाड़ियां हैं, बहुत सारी नाड़ियां मस्तिष्क से जुड़ रही हैं, लेकिन कुछ वो भी हैं जो कहने के लिए नाड़ियां हैं लेकिन वो दिखाई नहीं देती, लेकिन विद्युत धारा उन्हीं के द्वारा ऊपर की तरफ जाती है। जैसे पक्षी जाते हैं तो पक्षी, उनके लिए आकाश में कहीं मार्ग दिखाई नहीं देता बना हुआ है। हवाई जहाज जाते हैं तो लगता है कि कोई मार्ग नहीं है, लेकिन उनको पता है कि हमें यहाँ से लेकर इधर तक जाना है। उनका मार्ग निश्चित किया जाता है। योगियों ने, ऋषियों ने आपके लिए एक मार्ग निश्चित किया है कि आप अगर अपने प्रथम तल तक जी रहे हैं, मूलाधार चक्र तक जी रहे हैं, तो फिर आप संसार की इच्छाओं में खाना पीना, संसार को भोगना, सांसारिक पदार्थों की तरफ दौड़ना भागना, बस वहीं तक आपका दिमाग लगा रहे। आप जिस मकान में रह रहे हैं उसके सातवीं मंजिल पर भगवान है। इसलिए जिन लोगों ने ये कहा कि सातवें आसमान पर भगवान रहते हैं, खुदा रहते हैं, तो ये बात ध्यान रख लीजिए कि वो उनकी अपनी मान्यता है, लेकिन हमारे यहाँ ये कहा जाता है कि आपका सातवां तल जो है, जिसको सचखंड लोग कहते हैं, जिसको आप वह ब्रह्मरंध्र वाला, ब्रह्मलोक वाला स्थान कहते हैं, यहाँ अपनी ऊर्जा को हर दिन ऊपर उठाने की चेष्टा करनी चाहिए। व्यवहार में भी इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमारा ध्यान केवल मात्र संसार के पदार्थों में अपनी भोग इच्छा को पूरा करने में ही न लगा रह जाए, एक दायरे में घूमते हुए जिंदगी ना पूरी हो जाए, जिंदगी ऐसे ना हो जाए कि चले तो बहुत लेकिन पहुंचे कहीं भी नहीं। इसलिए सबसे पहले अपनी इस ऊर्जा को धर्म से जोड़ा जाता है कि आप उस तरह के धार्मिक हो जाएं, मानव धर्म को आप समझें, प्रकृति के धर्म को आप समझें, जगत के नियम जो हैं उनको भी धर्म कहा गया, उनको आप समझें, संसार में कैसे रहना। परमात्मा ने हमारे लिए व्यवस्था दी, मन की चंचलता बड़ी भारी दी है जो संसार के लिए जरूरी है, लेकिन परमात्मा के लिए जरूरी नहीं। भगवान की तरफ जाना है तो कहते हैं इसकी चंचलता समाप्त करो, और दुनिया में जाना है तो फिर तो वहाँ मन जाएगा इधर भी इधर भी, क्योंकि कुछ चीज़ों से आपको मन को हटाना, कहीं मन को दौड़ाना है, कहीं कल्पना के घोड़े दौड़ाने हैं और कहीं पर आपको टिक कर बैठना है। इसलिए संसार में आपका मन दौड़ता रहेगा, लेकिन जैसे ही संसार से ऊपर उठना चाहते हैं तो पर वहाँ मन को केंद्रित करना पड़ेगा। और मन के अंदर जो वृत्तियाँ उठती रहती हैं, इनको बोलते हैं हम लोग लहरें, विचारों की लहरें। ये वृत्ति रूप है, लहरों का रूप है, प्रकंपन वाली चीज़ है। इसमें जो है वाइब्रेशन हो रही है, विचारों की तरंगें उठ रही हैं। लेकिन जैसे ही आप विचारों को शांत कर देते हैं तो मन खो जाता, पता ही नहीं लगता कि है कहाँ वो।
और जैसे ही ये मन खो गया, आपका संसार गायब, आपके अंदर जो संसार चल रहा था वो गायब, और वहाँ से शुरू हो जाता है, एक अलग नज़ारा दिखाई देता है। बिल्कुल उसी तरह से होता है कि जैसे आप चलते चलते एक जंगल को पार करके और एक ऊंचे से टीले पर चढ़े और वहाँ से आप उस टेकरी से ऊपर आपने देखा कि यहाँ से ऊंचा एक पहाड़ है, अब वहाँ भी चढ़ गए आप। उससे आगे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन जैसे वहाँ चढ़े तो आपको दिखाई दिया एक सुंदर उद्यान और उसके पार एक नदी, और उस नदी के ऊपर उड़ते हुए बहुत सारे पक्षी, फलों से लदे हुए पेड़, तो एक अलग ही दुनिया दिखाई दे रही है। अब आपका मन करता है कि यहाँ पहुंच जाए, आपका मन करता है कि ऐसी दुनिया तो हमने कभी सोची नहीं थी। आपके सामने भी इसी तरह से एक जंगल है और एक पहाड़ खड़ा हुआ है संसार भर का, जिसमें आप रोज भटकते हैं। लेकिन जैसे आप उस ऊंचाई पर पहुंच जाते हैं जहाँ से एक अलग दृश्य दिखाई देता है, जहाँ से परमात्मा की वो दुनिया, वो साम्राज्य दिखाई देने लगता है कि जिसके विषय में आप ये कहते हैं कि ऐसा तो हमने कभी कल्पना भी नहीं की थी कि ऐसा भी कुछ हो सकता है। करना क्या है आपको, हर दिन अपने आप को शांत करके भगवान के भजन में जब आप बैठते हैं तो हम ज़्यादातर पूजा पाठ क्या करते हैं, कर्मकांड करने में लगे रह जाते हैं। हमारा कर्मकांड जो यहाँ फूल चढ़ा है, यहाँ तिलक लगाया है, यहाँ धूप रखी, यहाँ पर जो है दीप जला करके फिर हमने aarti कर ली, फिर हमने हाथ जोड़ करके जो मांगना था मांग लिया, उसके बाद घड़ी देखी, उठ के भाग खड़े हुए। बड़ा टाइम हो गया, अब जाना भी तो है। उससे पहले निश्चय करके आते हैं कि भगवान से आज मांगना क्या है, कहना क्या है। दो मिनट की वो सारी विधि पूरी की, उठ करके चल पड़े। अब अगर पूजा शब्द का अर्थ करें तो क्या है? पूजा नाम सत्कारम। पूजा क्या है? सत्कार करना, सम्मान देना, प्रेम प्रकट करना। अब प्रेम क्या प्रकट ऐसे होता है, आदर क्या ऐसे दिया जाता है? जल्दी जल्दी लो जो ये फूल ले लीजिए, ये चीज़ ले लीजिए और ये, ये रही नमस्ते, हम चलते हैं। हो गया सत्कार। दो बार घड़ी देख ली, चलते चलते ये भी कह दिया मैंने आपका सत्कार किया, ये ये सब दे देना, बाद में जो है ना इसी काम के लिए आए थे, इसीलिए तो सत्कार किया था आपका। तो इसे आप क्या कहोगे, पूजा हो गई।
जब तक आप उसके हृदय में अपना स्थान ना बना लें, ये महसूस ना हो कि ये मेरा अपना है, मुझे बहुत आदर देता है, फिर जिसको आदर दिया गया वो खुद पूछता है, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ। तब जब आप कहते हैं कि मेरी एक विनती है, आप समर्थ हैं, सर्वसमर्थ हैं, आपसे बढ़कर शक्ति किसकी, आपका सहारा मिले मैं भी ऊपर उठ जाऊं, मेरा भी भला हो। हृदय जुड़ेगा आपका तो आपकी पूजा पूजा है। इसलिए ये बात ध्यान रख लीजिए कि जिस समय आप भगवान की भक्ति करने बैठते हैं तो पूजा पाठ का जो नियम हमारा है वो करना तो जरूर है, वो कर्मकांड वाली चीज़ें करनी है, लेकिन उन्हें करते करते आप बाहर ना रह जाओ, दुनिया में ना रह जाओ, उससे आगे चले जाओ। बल्कि व्यवस्था तो बिल्कुल इससे भी अलग है। जब आप फूल हाथ में लेते हैं तो आप उस समय या तो अपने उन भावों को लेकर आ जाएं कि ये पुष्प खिला हुआ मेरा हृदय है, जिसकी कोमलता, जिसकी प्रसन्नता, जिसके अंदर उठते हुए प्रेम की सुगंध मैं भगवान आपको अर्पित कर रहा हूँ। खिला हुआ हृदय, प्रेमपूर्ण हृदय, बहुत प्रेमपूर्ण होकर भगवान को अपने पुष्प चढ़ाइए। और जब तिलक लगाएं तो उस तिलक में, उस कुमकुम में आप समझें कि हमारे रगों में बहने वाला जो रुधिर है उसका रंग जीवन की जो शक्ति है, अपने जीवन का, जीवनी शक्ति का, वह समस्त प्रेम आप भगवान को अर्पित कीजिए। तिलक में आप अपने प्रेम को, अपने स्वरूप को, कि तुम मेरे अपने हो, मैं अपने अनंत प्रेम को आपके प्रति अर्पित करता हूँ, मेरे लिए परम प्रिय प्रभु आप हो। तो आप वो तिलक लगाते हैं और उसके बाद जैसे वो अक्षत रखते हैं, चावल, बिना टूटे चावल, तो उन चावलों को लगाते समय आपके मन में भाव होता है कि मैं संपूर्ण मन भी आपको अर्पित करता हूँ, टूटा हुआ मन नहीं, खंडित मन नहीं, पूर्ण मन से मैं आपका ध्यान करता हूँ। भारतीय संस्कृति यज्ञ की संस्कृति है और इस संस्कृति में सब कुछ प्राप्त करने के लिए यज्ञ करने का विधान माना गया है। आनंदधाम आश्रम में प्रत्येक वर्ष की तरह इस बार भी श्री गणेश लक्ष्मी यज्ञ का आयोजन है, जिसका अर्थ हुआ कि शक्ति भी, सुमति भी और समृद्धि भी, तीनों शक्तियों को, तीनों कृपाओं को, तीनों प्रकार के आशीर्वादों को प्राप्त करने का एक सुंदर अवसर।
हमें आज के इस माहौल में, इस दौर में बहुत आवश्यकता है मनोबल भी बढ़े, धन बल बढ़े, जन बल बढ़े, संगठन बल भी बढ़े, बुद्धि बल भी बढ़े, ये सारी शक्तियाँ हमारे पास हो और हम अपनी आंतरिक शक्ति से भी युक्त हों कि जिससे परिस्थितियों को पार भी कर सकें और अपने सौभाग्य को अपनी ओर खींच भी सकें। जीवन में सुख, समृद्धि, धन, धान्य इस सब की भी अभिवृद्धि हो, लेकिन साथ साथ में वह सुमति बनी रहे जिसके द्वारा हम इस सब का लाभ ले सकें। तो इसके लिए आवश्यक है कि जब कोई और विधि काम न आए, न जप काम आए, न हमारी प्रार्थना काम आए, न कोई अनुष्ठान काम आए, तब आखिर में माना जाता है कि यज्ञ किया जाना चाहिए। तो यज्ञ करने के लिए फिर ऐसा अवसर जहाँ यज्ञों के द्वारा आहुति हर दिन दी जाती है, ऐसा स्थान, ऐसी तपोभूमि, ऐसी यज्ञ भूमि, आनंद धाम की भूमि, जहाँ पर हमारे वटुक ब्रह्मचारी हर दिन यज्ञ करते हैं, जहाँ पर हर दिन पाठ होता है, हर दिन भगवान का अभिषेक होता है, हर दिन ही यहाँ साधना होती है। ऐसी गुरु भूमि में प्रत्येक वर्ष यज्ञ होता है और उस यज्ञ में भी जब गणपति भगवान का भी यज्ञ हो रहा है, लक्ष्मी माता का भी यज्ञ हो रहा है, तो ऐसे में हमें एक अवसर और मिलेगा कि हम अपने श्री यंत्र की प्राण प्रतिष्ठा भी करा सकेंगे। और जो हमारे पहले से ही हमारे पास श्री यंत्र हैं, उनको और जागृत करते हुए संकल्पित यजमान भी बनकर अपनी आहुति दे सकते हैं। एक सुंदर महान अवसर है जिसका लाभ हमें लेना ही चाहिए। और ये भी हम मानकर चलें कि इस यज्ञ के द्वारा ही, अग्नि पूजा के द्वारा ही हम अपने समस्त देवताओं को प्रसन्न कर सकते हैं, क्योंकि कहा गया है स्वर्ग कामो यजेत, स्वर्ग के कामना वाले व्यक्ति को यजन करना चाहिए। और यज्ञो वै विष्णु, भगवान का रूप ही यज्ञ है। आहुति दी गई, भगवान को प्राप्त हुई, भगवान प्रसन्न हुए और आपने प्रार्थना की, उन्होंने तथास्तु कहा, तो आपका काम बन गया। तो सभी के लिए बहुत बहुत मंगल कामनाएँ। आमंत्रण स्वीकार कीजिए और आप पधारिए, निश्चित रूप से आप इसका लाभ ले सकेंगे। मंगल कामना करता हूँ।